मैं हूँ स्वर्णक और आपकी दोस्त दोस्तों आज के जो वीडियो है वो बहुत ही स्पेशल वीडियो है आज की वीडियो में मैं आप लोगों से बात करूंगी ग्रामर में आप लोगों ने इस टर्म के बारे में सुना होगा लेकिन बच्चे बहुत बार कन्फ्यूज हो जाते हैं कि कहां पे सफिक्स का मीनिंग क्या है और इनने कैसे यूज किया जाता है तो आज की वीडियो में हम इसे देखेंगे लेकिन अगर अगर अब ली तक आप लेटर और ग्रूप अफ लेटर या तो एक लेटर या फिक ग्रूप अफ लेटर जो की किसी भी वर्ड के एंड में आड किये जाते हैं और वहीं पे वो उसके मीनिंग को पूरी तरह से चेंज कर देता है वो हमारे सफिक्स कहलाते हैं फॉर एक्जांपल मैं अभी आपको दिखाती हूँ जैसे मैंने यहां पर लिखा slow, slowly, slow यहां पर एक वर्ड है और उसके बाद suffix add किया गया है ly जिससे यह बना slowly यहां पर जो slow है वो तो adjective का काम कर रहा है लेकिन slowly यहां पर adverb का काम कर रहा है तो इस तरह से इसके meaning को और way जिस way में हम उस word को use कर रहे हैं उस way को change कर देता है अभी मैं आपको screen पे कुछ ऐसे group of letters दिखाए हैं जो यह commonly use किये जाते हैं suffix बनाने के लिए किसी भी word को यह suffix के form में add किये जाते हैं और उसका meaning बिल्कुल change हो जाता है वैसे तो बहुत सारे group of letters होते हैं लेकिन यह commonly use किये जाते हैं अब मैं आपको यह चीज़ clear हो गई होगी कि जो suffix होते हैं वो word के end में add किये जाते हैं to change its meaning जो उसका way है उसको use करने का जो तरीका है उसमें भी उसको changes करता है और उसका meaning भी कई बही words का change कर देता है अभी आपको और example दिखाते हूँ अभी आप देखें इन words को थोड़ा ध्यान से देखिए action, clever, friendship, agreement, act से बना action, clever से बना clever, friend से बना friendship and agree से बना agreement तो यानि कि last में हम लोगों ने group of letters को add करके इन suffix को बनाया है चलिए अब देखते हैं कि prefix क्या होते हैं देखें prefix जो होते हैं वो नाम से ही clear है रहा है prefix यानि कि पहले fix किये जाने वाला इसका meaning clear कर लेते हैं prefix का मतलब होता है letters या फिर group of letters जो कि किसी भी word के starting में यानि कि beginning में add किये जाते हैं उसके meaning को change करने के लिए चाहे तो उसके meaning composite भी बना दिया जाता है और उसका meaning भी change कर दिया जाता है लेकिन वो हमेशा words के beginning में add किये जाते हैं ये कुछ common prefix हैं जो कि ज्यादा तर use किये जाते हैं मैंने अभी आपके साथ ये share किये हैं अभी मैं आपको कुछ examples दिखाती हूँ जिससे आपको ये और clear हो जाएगा कि कैस इने use करना है जैसे कि impossible possible में add किया im बना impossible arrange arrange में add किया re बना rearrange load load add किया over बना overload चलिए कुछ और example देखते हैं wanted wanted में आपने आगे prefix add किया un बना unwanted obedient obedient के आपने आगे add किया dis disobedient then behave behave में आपने add किया miss बना misbehave तो इसी तरह से हम जब group of letters या फिक कोई भी letter add करके जो आगे use करते हैं वो prefix कहलाते हैं और ज़्यादा तर जो prefixes होते हैं वो opposite form करने के लिए use किया जाते हैं तो friends I think आपको ये term clear होगे होगा कि suffix जो होती है वो words के end में add किये जाते हैं group of letters और prefix जो होते हैं वो word के starting में यानि के beginning में add किये जाते हैं I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो please मेरी वीडियो को like and share करिए और मेरे चानल को subscribe कर दीजिए और bell icon को press कर दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो के notifications आपको मिल सकें आगे नई वीडियो बना कर जल्द ही आपके साथ मिलूँगी तब तर के लिए bye and have a nice day ज आवे आपके समय सक्कारवा वीडियो Bay आपके साथ मिल आपके. झाल झाल